हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं Online Medicine Help और आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं ecosprin के बारे में। ecosprin में जो कॉम्बिनेशन है aspirin के बारे में, जो एक पॉपुलर और चर्चित मेडिसिन है। तो इस Video में हम बात करेंगे aspirin के बारे में, aspirin क्या है, aspirin के क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसकी डोज क्या होनी चाहिए और इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ये सभी जानकारी इस Video में मैं आपको बताऊंगा। तो बात करते हैं aspirin की, जो आपको मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाती है। अगर हम बात करें इसके प्रोडक्ट नेम की तो ecosprin नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है। इसके एमजी की अगर हम बात करें तो यह पचहत्तर एम जी और डेढ़ सौ एम जी में पैकिंग, दो पैकिंग में आपको मार्केट में मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। और इसकी प्राइस की बात करें तो पचहत्तर एम जी टैबलेट जिसका प्राइस लगभग चार से छः रुपये और डेढ़ सौ एम जी टैबलेट जिसका प्राइस आपको नौ से दस रुपये में आपको मेडिकल स्टोर में मिल जाती है। ecosprin tablet एक non steroid anti inflammatory drug यानी N S A I D group से संबंधित है, जो कि सूजन दर्द की प्रॉब्लम में इस्तेमाल की जाने वाली एक टैबलेट है। हम बात करते हैं aspirin सबसे ज़्यादा किन किन रोगों में इस्तेमाल की जाती है, तो ये सबसे ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल पेशेंट के लिए, बीपी पेशेंट के लिए, हार्ट पेशेंट के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। यह टैबलेट ब्लड के क्लोट को खोलने का काम करती है। इसके अलावा आप किसी भी दर्द में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मसल्स वीकनेस में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कैंसर पेशेंट को भी दिया जाता है, पर आप डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पर ही इसका इस्तेमाल करें। अगर हम बात करें इसके डोज की तो इसे एक दिन में एक बार भी लिया जा सकता है या दिन में दो बार भी लिया जा सकता है। अगर आप नॉर्मल व्यक्ति हैं तो आप इसे दिन में एक बार ले सकते हैं। अब बात करते हैं इस टैबलेट का उपयोग किन लोगों को नहीं करना चाहिए। तो इस, इसका उपयोग प्रेग्नेंट महिलाएं हों, किडनी पेशेंट हो या किसी प्रकार का मेडिसिन कोर्स चल रहा हो तो इसका यूज़ आप नहीं करें। अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो डॉक्टर्स की सलाह ज़रूर लें। अब बात करते हैं दोस्तों इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट की, जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। दस्त, कब्ज, सीने में दर्द, कमजोरी, जी मल मिचलाना, काफ़ी आदि काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट हैं जो देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप इस टैबलेट का उपयोग बिना डॉक्टर की सलाह के करते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए आप इस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर आपको Video पसंद आई हो तो इसे लाइक व शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे Channel पर नए हैं तो इस Channel को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।